नमस्कार इस समय मैं मद्यप्रदेश के खंडवा के हरसूद रोड पर खड़ा हूँ हरसूद रोड पर ये जो गाड़ी आ रही है ये खंडवा तरफ से आ रही है और ये गाड़ी जिस तरफ जा रही है वो हरसूद की तरफ जा रही है और मैं जहां ठीक खड़ा हूँ वो शाम रिजोर्ट में खड़ा हूँ जहां पर ये खंडवा की बहुत ही प्यारी सुन्दर रसोई है और इस रसोई की खासियत यह है कि यह आपको घर जैसी रसोई की फीलिंग देगी भरपूर पार्किंग आपको दिख रही है ये शाम रिजोर्ट है शाम रिजोर्ट के अंदर ही ये रसोई मौजूद है बहुत ही अच्छा ये एक शांदार रेस्टरेंट है प्योर वेजटेरियन है गोयल साब इसका उपरेट करते हैं गोयल साब का मतलब ही समझ जाएंगे क कितना ध्यान वो चीजों का रखते होंगे और डेफिनिटली रख्या जाता है फैमली सहित अगर आपको जंक फूड खाने का मूड है तो जंक फूड भी यहां मिलता है सबी तरह का इटैलियन यनी पिज़ा बर्गर हर तरह की चीज़ें यहां मिलती है सामने आपको दिख बर्डे पार्टी अगर आपके घर में है किटी पार्टी है अनिवर्सरी पार्टी है तो आप यहां आकर डेफिनेटली वो कर सकते है और अच्छा खाना खाना यानि आपके साथ बच्चे हैं बच्चों बच्चे आप जानते हैं कि जंक फूड पसंद करते हैं तो यहां प पर किचन भी आपको जरूर दिखाएंगे क्योंकि गुएल साब किचन पर विशेश ध्यान देते हैं और किचन बहुत मैत्पूर्ण होता है हाईजेनिक होना चाहिए साब सुत्रा होना चाहिए और किचन के भी आपको दर्शन कराते हैं लंबा चौड आउटलेट है फैमिली और सिरपाल विशेश दिखिए ऒखिए और 10 नारी शक्ति सी अगर किचन में होते हैना तो फिर किचन में घर जैसी फिलिंग आती ही आती है विवश्थित किचन है फ्रेश आईटम मन रही है किचन में सबसे इंपॉर्टेंट ही है कि साप सुत्रा ओन चाहिए और फ्रेश आइटम अगर कस्टमर को मिल जाए तो फिर कहने ही क्या एक बार आप यहां जरूर ट्राइ किजेगा और होम डिलिवरी चाहते हैं तो होम डिलिवरी भी यहां पर आपको मिल जाएगी नमबर नीचे दिया है हरसूद रोड पर शाम रिजोर्ट के अंदर यह आउटलेट है ए अच्छा स्टाफ है हाईजेनिक व्यवस्ता है तो फिर देर किस बात की खाना खाने का मूड हो तो बस थोड़ा सा शेहर से भार आपको गाड़ी ले कराना है आउटिंग भी हो जाएगी और फिर आप अच्छा खाना भी एंज़ॉय कर सकते हैं बच्चों के साथ भी आ सकत हैं वास्तों में बहुत अच्छा रेस्टरेंट है खाना भी बहुत गजब का है सर्विस भी बहुत अच्छी है